हेलो एवरीवन, मैं khushbu और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel education tech willow. तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ class 10th की हिंदी kirtika का चैप्टर फर्स्ट, जिसका नाम है माता का आंचल, और इस कहानी के लेखक हैं शिवपूजन सहाय। इस कहानी के माध्यम से शिवपूजन सहाय ने अपने विचारों को प्रकट किया है। जी हाँ, इस कहानी में लेखक ने अपने विचारों के बारे में बताया और अपने बचपन के खेलों के, अपने पिताजी के प्रेम के बारे में बताया है। और लेखक का मानना है कि इस कहानी के माध्यम से लेखक अपने विचार प्रकट करते हुए बताते हैं कि एक पिता अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा प्रेम करता है, उनकी देखभाल करता है, उनकी सारी ज़रूरतों को पूरा करता है और उनके लिए धन कमा कर लाता है, परंतु इन सब के बावजूद भी एक पिता एक माता का स्थान लेने में खुद को असमर्थ महसूस करता है। एक बच्चा अपनी माँ की गोद में ही, अपनी माँ के आंचल में ही खुद को सुरक्षित महसूस करता है। एक पिता के साथ में कभी भी अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करता। तो यही सब लेखक अपने लेखक बताते हैं कि ऐसा क्यों है। पिता की इन्हीं भावनाओं को लेखक ने इस कहानी में प्रकाश डाला है। जी हाँ, इन्हीं भावनाओं को लेखक ने उजागर किया है इस कहानी में। और लेखक एक बहुत ही प्रभावशाली और अच्छे उदाहरण के माध्यम से बताते हैं कि जिस घर परिवार में छोटे बच्चे होते हैं उस परिवार में खुशी और प्रसन्नता का माहौल होता है, और वहीं दूसरी ओर जिस परि-, परिवार में बूढ़े बुजुर्ग होते हैं, वृद्ध होते हैं, उस परिवार में खर्चे संबंधी बातें ही होती रहती हैं। जी हाँ, पैसों से संबंधित, खर्चों से संबंधित बातें होती हैं। और लेखक ने छोटे बच्चों को खुशी का, प्रसन्नता का खजाना बताया है कि छोटे बच्चे खुशी का खजाना है। घर में हंसता खेलता माहौल रखते हैं छोटे बच्चे। और लेखक अपने बारे में बताते हैं कि मैं, मुझे अपने पिता से और मेरे पिता को मुझसे बहुत ज़्यादा लगाव था। मैं अपने पिता से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। बचपन में उन्हीं के साथ सोता था, उन्हीं के साथ खाता था और मेरे पिताजी ही मुझे नहला धुला कर अच्छे कपड़े पहना कर तैयार करते थे। जब वे पाठ पूजा करते थे तब भी वे मुझे अपने साथ में ही बिठाया करते थे और पाठ पूजा करते वक्त वे मेरे माथे पे तिलक भी लगाया करते थे। और वह तिलक लेखक के चौड़े माथे पर इस तरह से आकर्षित दिखता था कि लेखक के पिता लेखक को भोला राम कहकर, कहकर पुकारते थे, परंतु लेखक का असली नाम, मूल नाम तारकेश्वर नाथ था। जी हाँ, लेखक का असली नाम तारकेश्वर नाथ था। और लेखक बचपन में अपने माता-पिता को मैया और बाबूजी कहकर पुकारा करते थे। और लेखक के पिता जब भी रामायण का पाठ करते थे उस वक्त लेखक अपने आप को दर्पण में, यानी कि शीशे में अपने आप को निहारते रहते थे। आप जानते हैं कि छोटे बच्चों के सामने शीशा आ जाए, दर्पण आ जाए तो वे उसमें खुद को देखते रहते हैं। और यह देख लेखक के पिता हंस दिया करते थे और ऐसा देखकर लेखक शर्मा जाते थे कि मेरे पिता ने मुझे देख लिया और एकदम से वह शर्मा जाते थे। लेखक के पिता राम बही में एक हज़ार बार राम राम का जाप लिखते थे और इसके बाद एक सादे कागज़ पर भी 500 बार राम राम का जाप लिखकर उन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दिया करते थे। तो उन टुकड़ों को आटे की गोलियों में मिलाकर मछलियों के लिए दाना बनाते थे। जी हाँ, मछलियों के लिए दाना बनाने के लिए आटे के अंदर राम राम के पाठ को लिखा करते थे जी वे। और उसके बाद वे मछलियों को दाना खिलाने जाते थे। उस वक्त लेखक अपने पिता के कंधे पर बैठे होते थे। लेखक के पिता लेखक को अपने कंधे पर बिठाकर ले जाया करते थे। आप भी जानते हैं, आपके भी पापा ने कभी आपको कंधे पर बिठाया कर घुमाया होगा, तो उसी तरह लेखक के पिता भी लेखक को अपने कंधे पर बिठाते थे। और इसके बाद लेखक जब मछलियों को दाना खिलाकर वापस आते थे तो वह उन्हें पेड़ की डाल से झूला भी झुलाया करते थे। और जब झूला झुलाते वक्त कभी कभी लेखक के पिता की दाढ़ी मूछ उनके उनके लेखक के मतलब लेखक के गालों पर या कहीं पर भी चुभ जाती थी तो वह अपने पिता की दाढ़ी मूछों को पकड़कर हिला दिया करते थे। आप जानते हैं छोटे बच्चे ऐसे ही करते हैं, दाढ़ी मूछों को खूब हिलाते हैं, तो लेखक के पिता बहुत हंसा करते थे। और कभी कभी वे बनावटी रोना भी रोया करते थे, क्योंकि वे अपने बेटे को यानी कि लेखक को हमेशा खुश देखना चाहते थे। वो नहीं चाहते थे कि किसी भी वजह से लेखक के ऊपर, लेखक के चेहरे पर उदासी आए, उनकी आंखों में आंसू आए। और वे लेखक को अपने साथ खाना खिलाते थे, परंतु जब लेखक का पेट भर जाता था, इसके बावजूद भी लेखक की माँ ज़बरदस्ती लेखक को खाना खिलाती थी और कहती थी, एक माँ ही अपने बच्चे का पेट भर के भोजन करा सकती है, एक पिता उसका पेट नहीं भर सकता। और ये कहकर वे कभी चिड़िया के नाम का, कभी किसी और पक्षी के नाम का निवाला बना बना कर लेखक को खिलाया करती थी, जिसके कारण लेखक का पेट बहुत ज़्यादा भर जाता था। और इसके बाद लेखक अपना लकड़ी का घोड़ा लेकर बाहर खेलने चले जाते थे। और इसके बाद लेखक बताते हैं कि मेरी माँ को ज़बरदस्ती में सर की मालिश करने का शौक़ था, तो वे सरसों के तेल से ज़बरदस्ती मेरी मालिश किया करती थी। मैं बहुत छटपटाता था या छूट के भागने की कोशिश करता था, परंतु मैं नाकाम हो जाता था, क्योंकि माँ इतनी तेज़, इतनी ज़बरदस्ती पकड़ती थी मेरे को कि मैं भाग ही नहीं पाता था। मैं बहुत रोता था, जिसके कारण लेखक के पिताजी लेखक की माँ पर बहुत ज़्यादा क्रोधित होते थे कि तुम मेरे बेटे को क्यों रुला रही हो। परंतु इसके बावजूद भी लेखक की माँ लेखक को नहीं छोड़ती थी और नहला धुला कर सर पे मालिश करके अच्छे कपड़े पहना कर ही छोड़ती थी। और इसके बाद लेखक रो, रोते हुए अपने पिता के साथ बाहर चले जाते थे और बाहर छोटे बच्चों को खेलता देख गोद में से उतर के उन्हीं के साथ खेलने लगते थे। और इसके बाद लेखक अपने बचपन के खेलों के बारे में बताते हैं कि उनके घर के बाहर एक चबूतरा था और तो इस चबूतरे पर वे खेल खेला करते थे, जैसे मिट्टी के बर्तन बनाना और अलग अलग चीज़ों के छोटे छोटे से बर्तन आपने भी बनाए होंगे कभी, तो इसी तरह लेखक भी अपने दोस्तों के साथ, अपने मित्रों के साथ ऐसे ही खेल खेला करते थे। शादी भी क्या करते थे, और जब भी लेखक के पिता एकदम आते थे तो सभी बच्चे अपने खेल छोड़कर भाग जाया करते थे। और इसके बाद लेखक बताते हैं कि हम बचपन में खेती बाड़ी का खेल भी खेला करते थे। जी हाँ, चबूतरे के जो गली थी उसको कुआं बनाते थे, एक छोटा सा मटका, मिट्टी का मटका ले लिया करते थे, उसको बाल्टी बना लिया करते थे। दो बच्चे बैल बना करते थे हल चलाने के लिए, और इसी तरह खेती की जाती थी। बाद में कटाई भी होती थी उस खेत की। तो जब भी लेखक के पिता आते थे तो सभी बच्चे अपने खेलों को छोड़कर भाग जाया करते थे। और इसके बाद लेखक बताते हैं कि लोग वहाँ पर मेले में जाते थे। जी हाँ, लेखक के गाँव में जहाँ भी लेखक का घर था वहाँ पर मेला लगा करता था। तो जो लोग मेले में जाते तो मेले से आते वक्त वो सभी गीत गाते आते थे। जी हाँ, सबको गाना गाने का बहुत शौक था तो गीत गाते बजाते आते थे। और एक खेल और खेला करते थे कि जब भी किसी की शादी होती थी तो किसी की भी दुल्हन आ रही हो, इसका मतलब कि किसी का भी विवाह हुआ हो, तो जो विवाह करके जो लड़की होती है जो डोली में बैठ कर आती है, उसे सब बच्चे कहते थे ये मेरी पत्नी है, ये मेरी पत्नी है। तो इसी तरह एक बुढ़े एक बुढ़ा आदमी था, उसकी शादी हो रही होती है, तो उसकी भी इसकी जो पत्नी होती है वो शादी करके ब्याह के आ रही होती है, तो उसको देख के बच्चे बोलते हैं नहीं ये तो मेरी पत्नी है, ये मेरी पत्नी है। तो बूढ़ा जो वो बूढ़ा दूल्हा जो होता है वो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और उन बच्चों को बहुत ज़्यादा खरी खोटी सुनाता है। तो लेखक बताते हैं कि उस बूढ़े आदमी का चेहरा इतना डरावना था कि हमें आज भी याद है, उसका चेहरा एकदम घोड़े के मुंह जैसा था। उसने हमें इतनी खरी खोटी सुनाई थी बहुत ज़्यादा। और लेखक ये सोचते कि ये किसका दामाद बना होगा, बहुत ज़्यादा मतलब हंसी का सीन होता है उस वक्त, बहुत हंसी का दृश्य होता है। उसके बाद लेखक एक और दृश्य के बारे में बताते हैं कि जब आंधी आती है तो आप जानते हैं आंधी आती है तो आम के पेड़ पे से आम झड़ जाते हैं। तो इसी तरह लेखक और उनके मित्र आमों को तोड़ने के लिए बागों में जाया करते थे, परंतु आंधी के ख़त्म होते ही बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई। अब बारिश शुरू हो गई तो सब बच्चों ने बारिश रुकने का मंत्र भी पढ़ा, परंतु कोई फ़ायदा नहीं हुआ और बारिश बहुत देर तक होती रही और सभी बच्चे पेड़ों के नीचे चिपक कर बैठ गए ताकि वह भीग ना जाएं। परंतु जब बारिश रुकी तो बाग में बिच्छू निकल आए। जी हाँ, बिच्छू को देख सभी बच्चे बहुत ज़्यादा डर गए और सीधा बाग छोड़कर भागने लगे। जब वो जब वे बाग छोड़कर भागने लगे तभी एक आदमी आ जाता है, इसका नाम होता है मूसन तिवारी। अब मूसन तिवारी उन्हें देख लेता है कि वे बाग में आए थे आम चुराने के लिए, परंतु आंधी आंधी की बारिश की वजह से चुरा नहीं पाए। तो एक बच्चा गाना गाकर उस मूसन तिवारी को चिढ़ाने लगता है और सभी बच्चे उसी बच्चे के साथ सुर ताल लगाकर गाना गाने लगते हैं और मूसन तिवारी बहुत ज़्यादा चिढ़ जाता है, परंतु सभी बच्चे वहाँ से भाग जाते हैं। पर अगले दिन मूसन तिवारी चार लड़कों को लेकर लेखक और उनके मित्रों के विद्यालय में जाते हैं और जिस बच्चे ने गाना गाकर चिढ़ाया था वो तो भाग जाता है, परंतु जो बाकी बच्चे थे जिन्होंने सुर ताल लगाया था वो पकड़े जाते हैं। और जब वो पकड़े जाते हैं तो उनके अध्यापक जो होते हैं, उनके टीचर उन सबको बहुत मारते हैं, जिसमें लेखक भी शामिल होते हैं। तो लेखक की भी बहुत ज़्यादा पिटाई होती है। और जब लेखक के पिता को ये पता चलता है कि विद्यालय में मेरे बेटे को मारा गया, तो वे अध्यापक को जाके बहुत ही ज़्यादा खरी खोटी सुनाते हैं और लेखक को गोदी में उठाकर ले आते हैं। लेखक को वो चुप करने की तो कोशिश करते हैं, परंतु लेखक फिर भी बहुत ज़्यादा रोते हैं और अपने पिता के कंधा गीला कर देते हैं आंसुओं से। इसके बाद लेखक जब अपने बच्चे को घर लेकर जा रहे होते हैं, लेखक के पिता लेखक को अपने घर लेकर जा रहे होते हैं, तो रास्ते में बच्चों को खेलता देख लेखक अपने पिता की गोदी में से उतरकर उन्हीं सबके साथ में खेलने लगते हैं।
और बाद में लेखक आखिरी बार एक घटना का वर्णन करते हुए बताते हैं कि वे गणेश जी की सवारी यानी कि चूहे का, चूहे के बिल में पानी डाल रहे थे, जिससे वे चूहे के दर्शन कर सकें। पर चूहे के तो दर्शन हुए नहीं, लेकिन शंकर जी का सांप ज़रूर आ गया वहाँ पर। जी हाँ, शंकर जी का सांप आ गया। अब सांप को देखकर सभी बच्चे इतना ज़्यादा डर गए कि वह डर के मारे भागने लगे। अब जब वह भागने लगे तो उन्हें पता नहीं चला कि वह कहाँ को जा रहे हैं। सभी लुढ़कते फुड़कते खून में लथपथ हो गए। जी हाँ, सब जैसे गिरे तो सबके चोटें भी लग गई काफ़ी, और लेखक के भी बहुत ज़्यादा चोट लग गई थी। और फिर भी डर के मारे भागते हुए सब अपने घरों में जा घुसे। जब लेखक अपने घर में पहुँचे डरे हुए तो लेखक के पिता हुक्का पी रहे थे। लेखक के पिता ने लेखक को आवाज़ भी दी, परंतु उन्होंने नहीं सुना। वे सीधे अपनी माँ के पास भागे हुए गए और लेखक की माँ उस वक्त चावल चुन रही थी और वे अपने चावलों को छोड़कर एकदम लेखक को गोदी में उठा लेती हैं और रोने लगती हैं, क्योंकि लेखक उस वक्त बहुत ज़्यादा जख्मी हो चुके थे। अब लेखक को इस हालत में देख वे बहुत ज़्यादा घबरा जाती हैं, रोने लगती हैं। तभी लेखक के पिता वहाँ पर आ जाते हैं और लेखक की माँ की गोद में से लेखक को अपनी गोद में लेने की कोशिश करते हैं, परंतु लेखक उनके पास नहीं जाते, अपनी माँ की गोद में ही बैठे रहते हैं। जी हाँ, तो ये थी कहानी। तो लेखक अपने पिता से इतना प्यार करते थे, हमेशा उनके साथ रहते थे और बचपन से जब तक उन ये जो घटना हुई सांप वाली, अब तक उन, वे सिर्फ अपनी माँ के पास दूध पीने के लिए आते थे। परंतु आज जब वे अपने आप को डरा हुआ एकदम कमज़ोर महसूस कर रहे थे, तब वे अपनी माँ के पास आए, अपने माँ चल अपनी माँ के आंचल में जाके छुप गए, अपनी माँ की गोद से नहीं उतरे। उनके पिता के लेने के बावजूद भी अपनी माँ की गोद से उतरने के लिए इनकार कर दिया। तो यदि कहें कि एक बच्चा अपनी माँ के आंचल में, अपनी माँ की गोद में ही अपने आप को सुरक्षित महसूस करता है, पिता से वो प्यार ज़रूर करता है, लेकिन अपनी माँ से उसका लगाव एक अनोखा होता है। जी हाँ, तो ये थी आज की कहानी। आई होप आपको पसंद आई होगी और आपको आपकी माँ से, आपके पापा से और ज़्यादा प्यार बढ़ गया होगा। So thank you for watching Education Tech Flow.